Hello and good morning everyone, आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel StudyGlows पर। मैं हूं डॉक्टर मोनिका और आज हम 10 अगस्त से रिलेटेड जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं उन पर डिस्कशन करने वाले हैं और क्वेश्चन से रिलेटेड जितने भी इम्पोर्टेंट फैक्ट होते हैं साथ में वो भी मैं आपको बताऊंगी। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पर आपको क्विज अवेलेबल हो जाएगी और इस लेक्चर की जो pdf है वो भी आपको यहाँ मिल जाएगी। ये आपके लिए आज का मोटिवेशनल क्वोट है। विकल्प मिलेंगे बहुत मार्ग भटकाने के लिए, संकल्प एक ही काफी है मंजिल तक जाने के लिए। इसी मोटिवेशनल क्वोट के साथ में हम स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। फर्स्ट क्वेश्चन है, Who has become the first woman Director General of Council of Scientific and Industrial Research? वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद की पहली महिला महानिदेशक कौन बन गई है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये बन गई है नल्ला थम्मी क्लाई सेल्वी बन गई है। डी इसका करेक्ट आंसर है। डिटेल से बात करें तो जो वरिष्ठ वैज्ञानिक है नल्ला थम्बी क्लाई सेल्वी वैज्ञानिक एवं औद्योगिक अनुसंधान परिषद की ये पहली महिला महानिदेशक ये बन गई है। और CSIR देश भर के 38 अनुसंधान संस्थानों का एक संघ है और कार्मिक मंत्रालय के अनुसार वह शेखर मांडे का स्थान लेगी जो अप्रैल के अंदर रिटायर हो रहे हैं। मांडे के सेवानिवृत्ति होने के बाद में जैव प्रौद्योगिकी विभाग के सचिव राजेश गोखले को CSIR का अतिरिक्त प्रभार दिया गया था। लिथियम आयन बैटरी के क्षेत्र में अपने काम से ख्याति पाने वाली क्लाइसेल्वी अभी तमिलनाडु के करईकुडी में CSIR केंद्रीय विद्युत रासायनिक अनुसंधान संस्थान की निदेशक है। क्लाइसेल्वी वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान विभाग की सचिव का प्रभार भी संभालेगी। उनकी नियुक्ति 2 साल की अवधि के लिए है। CSIR की हम बात करें Council of Scientific and Industrial Research की, तो इसकी स्थापना हुई थी 26 सितंबर 1942 को और इसका जो हेडक्वार्टर है ये न्यू दिल्ली के अंदर है। टॉप 5 फेमस वुमेन्स की हम बात करें, new director of forest research institute तो ये बनी है Renu Singh. Next permanent representative of India to United Nations तो ये है Ruchira Kamboj. India's new controller general of accounts तो ये है Sonali Singh. Press Council of India new president of तो ये है Ranjana Prakash Desai. New president of athletic committee of International Boxing Association तो ये है Lovlina Borgohain. Second number question है, who has been honoured with Ladakh highest civilian honour Dipal R N Jim Dustan 2022 से किसे सम्मानित किया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये दिया गया है दलाई लामा को। सी इसका करेक्ट आंसर है।
तिब्बती आत्म आध्यात्मिक जो गुरु है दलाई लामा, इनको मानवता की सेवा के क्षेत्र में उनके अपार योगदान के लिए लद्दाख के सर्वोच्च नागरिक सम्मान डीपाल आर एन जीम दस्टन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। दलाई लामा को यह पुरस्कार विशेषकर केंद्र शासित प्रदेश के लिए उनके योगदान को देखते हुए लद्दाख स्वायत्त पहाड़ी विकास परिषद के द्वारा दिया गया है। एल के स्थापना दिवस के मौके पर सिंधु घाट पर तिब्बती आध्यात्मिक गुरु को डीपाल R N G M Dustan पुरस्कार से सम्मानित किया गया। चलिए टॉप फाइव अवार्ड्स को हम रिवाइज कर लेते हैं। गार्डियन ग्लोबल नर्सिंग अवार्ड 2022 जो मिला है, अन्ना कबाले दुबा को दिया गया है, केन्या की ये नर्स है। प्रेस्टीजियस टेम्पलेटन अवार्ड है जो फ्रैंक विल्जेक को मिला है। वंगारी मथाई फॉरेस्ट जो चैंपियन अवार्ड है, ये सेंसिल नाट जेबेट को मिला है। प्रेस्टीजियस व्हीटली गोल्ड अवार्ड 2022 का जो है, ये चारुदत्त मिश्रा को दिया गया है। Commonwealth points of light award 2022 जो है, ये किशोर कुमार दास को मिला है। थर्ड नंबर क्वेश्चन है who has become the new vice president of International Chess Federation अंतर्राष्ट्रीय शतरंज महासंघ के नए उपाध्यक्ष कौन बन गए हैं? तो इसका करेक्ट आंसर होगा, ये बन गए हैं विश्वनाथन आनंद बन गए हैं। सी इसका करेक्ट आंसर होगा। भारत के महान शतरंज खिलाड़ी विश्वनाथन आनंद को खेल की वैश्विक संचालन संस्था फीडे का उपाध्यक्ष नियुक्त किया गया है। निवर्तमान अध्यक्ष आर के डी वॉर्कोविच को दूसरे कार्यकाल के लिए दोबारा अध्यक्ष चुन लिया गया है और पाँच बार के वर्ल्ड चैंपियन आनंद वॉर्कोविच को टीम का ये हिस्सा थे। डुवोरकोविच को कुल एक सौ सत्तावन वोट मिले, जबकि उनके प्रतिद्वंदी एंड्री बेरिश पोलेट्स को महज 16 वोट मिले हैं। विश्व शतरंज निकाय के चुनाव फीडे कांग्रेस के दौरान हुए, जो चौवालीसवें शतरंज ओलंपियाड के दौरान आयोजित किया जा रहा है। फीडे की हम बात करें इंटरनेशनल चेस फेडरेशन की, there are also chess games to win in the world, they are regulated by FIDE. और इसकी स्थापना हुई थी 20 जुलाई 1924 को। इसका हेडक्वार्टर है ल्यूसाने स्विट्जरलैंड के अंदर और इसका जो प्रेसिडेंट है ये है R K D Dvorkovich. Four number question है, when is the eighth national handloom day 2022 celebrated? आठवां राष्ट्रीय हथकरघा दिवस 2022 कब मनाया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये 7 अगस्त को मनाया जाता है। 20 का करेक्ट आंसर है। हर साल 7 अगस्त के दिन राष्ट्रीय हथकरघा दिवस मनाया जाता है और इस दिन भारतीय लोकल हैंडलूम को प्रोत्साहित किया जाता है। इंडियन ब्रांड्स और खादी को विश्व भर में पहुँचाने की पहल की जाती है। इस दिवस को मनाने का जो उद्देश्य है ये आर्थिक रूप से हथकरघा उद्योग को मजबूत बनाना और इसे दुनिया में ब्रांड के तौर पर पेश करना है।
राष्ट्रीय हथकरघा दिवस मनाने की जो घोषणा है, ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा किया गया था और प्रधानमंत्री के द्वारा चेन्नई के कॉलेज ऑफ़ मद्रास के शताब्दी कॉरिडोर में राष्ट्रीय हथकरघा दिवस का उद्घाटन किया गया था। पहली बार 7 अगस्त 2015 में ये मनाया गया था। फाइव नंबर क्वेश्चन है who has become the seventy fifth chess grand master of India Bharat के पिछहत्तरवें शतरंज ग्रैंड मास्टर कौन बन गए हैं? तो इसका करेक्ट आंसर होगा, ये बन गए हैं वी प्रणव बन गए हैं। बीस का करेक्ट आंसर है। डिटेल से बात करें तो शतरंज खिलाड़ी वी प्रणव रोमानिया में एक टूर्नामेंट जीतकर भारत के पिछहत्तरवें ग्रैंड मास्टर ये बन गए हैं। चेन्नई के 15 वर्ष के प्रणव ने रोमानिया के बाइया मारे में लिपेडिया ओपन जीतकर अपना तीसरा और आखिरी ग्रैंड मास्टर नॉर्म इन्होंने हासिल कर लिया है और इन्होंने नौ दौर में सात अंक लेकर ग्रैंड मास्टर नॉर्म हासिल किया और प्रणव तमिलनाडु के सत्ताईसवें ग्रैंड मास्टर है। उनसे पहले विश्वनाथन आनंद, डी गुकेश और आर प्रज्ञानंदा भी इसी राज्य से ग्रैंड मास्टर बने हैं और इन्होंने तीन बार राज्य चैंपियनशिप जीती है और 2021 में वर्ल्ड रैपिड इवेंट में कांस्य पदक जीता है। चलिए ग्रैंड मास्टर्स की हम बात करें तो जो गिजोन चेस मास्टर है, ये जीता है डी गुकेश ने। सत्तरवें जो चेस ग्रैंड मास्टर बने थे, ये हैं आर राजा ऋत्विक, तेलंगाना से ये है। और 71 नंबर के जो चेस ग्रैंड मास्टर है, यह है संकल्प गुप्ता, महाराष्ट्र से ये है। और 72 नंबर के जो चेस ग्रैंड मास्टर है, ये है मित्राबा गुहा, कोलकाता के ये हैं। सेवेंटी थर्ड नंबर के जो चेस ग्रैंड मास्टर है, यह है राहुल श्रीवास्तव, ये भी तेलंगाना से है। Priyanka Nutakki has become the twenty third female chess grand master of India. तेईसवें नंबर की जो फीमेल चेस ग्रैंड मास्टर बनी है प्रियंका नट्टू की। सिक्स नंबर क्वेश्चन है which Indian has been awarded the Knight of the Order of the Merit by the French government? France सरकार के द्वारा किस भारतीय को Knight of the Order of the Merit से सम्मानित किया गया है? तो जो शेवेलियर अवार्ड है, ये कन्नन सुंदरम को मिला है। डी इसका करेक्ट आंसर होगा। डिटेल से बात करें तो कला चूड़ू के प्रकाशक कन्नन सुंदरम को फ्रांस सरकार के द्वारा Knight of the Order of the Merit Chevalier award 2022 से सम्मानित किया गया है। और कला चूड़ू तमिलनाडु स्थित एक प्रकाशक संस्थान है। कन्नन सुंदरम को यह पुरस्कार भारत और फ्रांस के बीच प्रकाशन संयोग में उनके योगदान के लिए प्रदान किया गया है। शेवेलियर अवार्ड फ्रांस गणराज्य के राष्ट्रपति के द्वारा प्रदान किया जाने वाला एक फ्रेंच ऑर्डर ऑफ़ मेरिट ये पुरस्कार है।
फ्रांस की हम बात करें, France is located in the continent of Europe और इसकी कैपिटल जो है यह है पेरिस। इसकी जो करेंसी है यह है यूरो। प्राइम मिनिस्टर यहाँ के हैं Elisabeth Borne. From which country India has bought Rafale aircraft? तो ये भी कहाँ से लाता है? फ्रांस से ये लेता है। When did the France revolution happen? तो ये सत्रह सौ नवासी के अंदर ये हुआ था। Where is the headquarter of UNESCO located? तो ये पेरिस फ्रांस के अंदर स्थित है। What is the name of the parliament of France? तो ये है national assembly. What is the name of the international border between Germany and France? तो इसको बोलते हैं मैगिनॉट लाइन के नाम से इसे जाना जाता है। सेवन नंबर क्वेश्चन है, Who has presided over the seventh meeting of the Governing Council of Niti Aayog held in New Delhi? नई दिल्ली में आयोजित नीति आयोग की गवर्निंग काउंसिल की सातवीं बैठक की अध्यक्षता किसने की है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा इसकी अध्यक्षता नरेंद्र मोदी जी के द्वारा की गई है। ए इसका करेक्ट आंसर है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नीति आयोग की जो संचालन परिषद है इसकी सातवीं बैठक की अध्यक्षता की है और ये जो बैठक है ये जुलाई 2019 के बाद से गवर्निंग काउंसिल की ये पहली व्यक्तिगत बैठक है। नीति आयोग के शीर्ष निकाय परिषद में सभी मुख्यमंत्री और केंद्र शासित प्रदेशों के लेफ्टिनेंट गवर्नर और कई केंद्रीय मंत्री इसके अंदर शामिल है। इस बैठक में पीएम नरेंद्र मोदी और रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह, केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल, सड़क परिवहन मंत्री नितिन गडकरी, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह और पेट्रोलियम जो मंत्री है हरदीप सिंह पुरी समेत समेत तमाम अधिकारी इसके अंदर मौजूद रहे। नीति आयोग की हम बात करें तो इसकी फुल फॉर्म होती है national institute of transformation of India और इसकी स्थापना हुई थी 1 जनवरी 2015 को और इसके हेडक्वार्टर्स है न्यू दिल्ली के अंदर और इसके प्रेसिडेंट है नरेंद्र मोदी, वाइस प्रेसिडेंट है सुमन के बेरी और सीईओ है इसके परमेश्वरन अय्यर। एट नंबर क्वेश्चन है, who has started the नशे से आजादी national youth and student dialogue programme 2022 under the drug free India campaign? नशा मुक्त भारत अभियान के तहत नशे से आजादी राष्ट्रीय युवा एवं छात्र संवाद कार्यक्रम 2022 को किसने शुरू किया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा social justice and empowerment department के द्वारा ये शुरू किया गया है। ए इसका करेक्ट आंसर होगा। डिटेल से हम बात करें तो सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता विभाग ने भारत के दो सौ बहत्तर जिलों में नशा मुक्त भारत अभियान के तहत नशे से आजादी राष्ट्रीय युवा एवं छात्र संवाद कार्यक्रम 2022 को शुरू किया है। सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता विभाग ने नशा मुक्त भारत अभियान के तहत 4 अगस्त 2022 को नशे से आजादी राष्ट्रीय युवा एवं छात्र संवाद कार्यक्रम का आयोजन किया।
नशा मुक्त अभियान के ज़रिए संपूर्ण भारत को नशा मुक्त करने हेतु एक दूसरे को प्रेरित ये करना है। प्रिसाइडिंग ओवर द प्रोग्राम की बात करें तो ये है डॉक्टर वीरेंद्र कुमार, ये union minister of social justice and empowerment है। नाइन नंबर क्वेश्चन है who has become the first Indian athlete to win two medals in the World U twenty Athletics Championship 2022 विश्व यू ट्वेंटी एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2022 में दो पदक जीतने वाली पहली भारतीय एथलीट कौन बन गई है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा, ये बन गई है रूपल चौधरी बन गई है, डी इसका करेक्ट आंसर है। डिटेल से बात करें तो उत्तर प्रदेश के एक किसान की बेटी रूपल चौधरी विश्व अंडर 20 एथलेटिक्स चैंपियनशिप में दो पदक जीतने वाली पहली भारतीय ये बन गई है। रूपल ने महिलाओं की 400 मीटर दौड़ में कांस्य पदक जीता है और इससे पहले इन्होंने चार गुना 400 मीटर रिले में रजत पदक हासिल किया था। इस साल के शुरू में रूपल ने खिताब की प्रबल दावेदार कर्नाटक की प्रिया मोहन को पीछे छोड़कर राष्ट्रीय under 20 federation cup athletics championship में महिलाओं की 400 मीटर दौड़ में स्वर्ण पदक जीता था। टॉप फाइव फेमस प्लेयर्स की हम बात करें who has won the title of Gijon Chess Masters 2022 तो ये जीता है डी गुकेश के द्वारा। Who has become the first player in the world to win 80 matches in all four Grand Slam tennis tournament तो ये जो है, ये नोवाक जोकोविच के द्वारा जीता गया है। Who has become the fifth highest goal scorer in the international football history तो ये जीता है सुनील छेत्री के द्वारा। Who has become the youngest athlete of India to participate in the Birmingham Commonwealth Games 2022 तो ये जीता है अनाहत सिंह ने। Who has become the youngest batsman to score a century in the history of international men's T twenty cricket तो ये जो जीता है, ये जीता है गुस्तेव एमसी कौन के द्वारा। टेन नंबर क्वेश्चन है who has won the title of Miss India USA किसने मिस इंडिया यूएसए का जो टाइटल है, ये जीत लिया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा, ये जीत लिया है आर्या वालवेकर ने जीत लिया है, सी इसका करेक्ट आंसर है। वर्जीनिया की भारतीय अमेरिकी आर्या वालवेकर ने इस साल मिस इंडिया यूएसए 2022 का जो टाइटल है, ये अपने नाम कर लिया है। 18 साल की ये है आर्या, इनको न्यू जर्सी में आयोजित वार्षिक प्रतियोगिता में मिस इंडिया यूएसए 2022 का ताज पहनाया गया और यूनिवर्सिटी ऑफ़ वर्जीनिया की छात्र सौम्या शर्मा दूसरे और न्यू जर्सी की संजना चैकुरी तीसरे स्थान के अंदर यहाँ पे रही है।
तीस राज्यों का जो प्रतिनिधित्व है, ये करने वाले चौहत्तर प्रतियोगियों ने तीन अलग अलग प्रतियोगिताओं Miss India USA, Mrs India USA और मिस टीन इंडिया यूएसए में भाग लिया। तीन श्रेणियों के विजेताओं को इसी समूह के द्वारा आयोजित वर्ल्ड वाइड पिजेंट्स में भाग लेने के लिए अगले साल की शुरुआत में मुंबई जाने का मौका मिलेगा। चलिए कल के जो एमसीक्यू है उन्हें हम जल्दी से रिवाइज कर लेते हैं। फ़र्स्ट क्वेश्चन है, भारत के नए उपराष्ट्रपति कौन बन गए हैं? New vice president of India तो ये कौन बन गए हैं? जगदीप धनखड़ बन गए हैं। ये इसका करेक्ट आंसर होगा। सेकंड नंबर क्वेश्चन है S A double F under twenty football championship 2022 का जो टाइटल है, ये किस देश की टीम ने जीत लिया है? तो ये जीत लिया है भारत के द्वारा। बीस का करेक्ट आंसर होगा। थर्ड नंबर क्वेश्चन है, संस्कृत भाषा को बढ़ावा देने के लिए प्रत्येक ज़िले में एक संस्कृत ग्राम विकसित करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बनेगा? तो इसका करेक्ट आंसर होगा, ये बनेगा उत्तराखंड। ए इसका करेक्ट आंसर है। फोर नंबर क्वेश्चन है, दुनिया का सबसे बड़ा तैरता सोलर पावर प्लांट किस नदी पर बनाया जाएगा? तो इसका करेक्ट आंसर होगा, ये बनाया जाएगा नर्मदा नदी पर। ए इसका करेक्ट आंसर है। फाइव नंबर क्वेश्चन है, किस देश ने अपने पहले धनुरी नामक चंद्रयान मिशन को लॉन्च किया है? तो जो धनुरी नामक चंद्रयान जो मिशन है, ये साउथ कोरिया ने लॉन्च किया है। सिक्स नंबर क्वेश्चन है, नई तकनीक का प्रयोग कर गन्ने की खेती को बढ़ावा देने के लिए जो पंचामृत योजना है, इसको किस राज्य सरकार ने शुरू किया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा, ये जो शुरू किया गया है उत्तर प्रदेश के द्वारा, बीस का करेक्ट आंसर है। सेवन नंबर क्वेश्चन है, भारत और दक्षिण पूर्वी एशियाई राष्ट्रों के संगठन मंत्री स्तरीय बैठक 2022 कहां पर आयोजित हुई है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा, ये कंबोडिया के अंदर आयोजित हुई है। एट नंबर क्वेश्चन है, ड्रोन तकनीक के माध्यम से खेतों में नैनो यूरिया छिड़काव के लिए इफ्को नैनो यूरिया छिड़काव योजना को किसने शुरू किया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा, ये भूपेंद्र पटेल के द्वारा शुरू किया गया है। गुजरात के ये मुख्यमंत्री है, सी इसका करेक्ट आंसर होगा। नाइन नंबर क्वेश्चन है, अमेरिका की संसद के उच्च सदन सीनेट ने किन दो देशों को नाटो समूह में शामिल होने की मंजूरी दी है? तो ये है स्वीडन और फिनलैंड को दी गई है। बीस का करेक्ट आंसर है। टेन नंबर क्वेश्चन है, कौन सा आईआईटी डिजिटल लेन देन में एनपीसीआई की मदद करेगा? तो इसका करेक्ट आंसर होगा आईआईटी कानपुर इसके अंदर मदद करेगा। सी इसका करेक्ट आंसर है। और ये है आप लोगों के लिए आज का StudyGlows क्वेश्चन। और ये है कल का study gloss question, who has won the title of Hungarian Formula One Grand Prix 2022? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ये मैक्स वर्स्टेपेन के द्वारा जीता गया है। ए इसका करेक्ट आंसर है। और ये है आप लोगों के लिए आज का StudyGlows क्वेश्चन।
अखिल भारतीय जिला विधिक सेवा प्राधिकरणों की पहली बैठक कहाँ आयोजित हुई है? इसका आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पर आपको सारे क्वेश्चन क्विज के फॉर्मेट में अवेलेबल हो जाएंगे और इस लेक्चर की जो pdf है वो भी आपको यहाँ मिल जाएगी। I hope आपको सेशन पसंद आ रहे होंगे। अगर पसंद आ रहे हैं तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ में शेयर कीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं हम एक नए सेशन के साथ में। Thank you.